आहा आहा, अब सभी का स्वागत है मेरे और आपके कुकिंग चैनल पर। कैसा लगा? <laughs> थोड़ी बहुत आवाज़ निकाल लेता हूँ मैं बस। आज हम लोग ना अंडा बिरया biryani नहीं है, ये अंडा पुलाव बनाने वाले हैं। बहुत अच्छी रेसिपी है, वीडियो एक एक पार्ट देखिएगा, ठीक है। अब सबसे पहले पतीला लिया है मैंने, पतीले में हम बनाएंगे, कुकर में नहीं बनाएंगे। तो चार से पाँच बड़े चम्मच मैंने ऑयल डाल दिए हैं। अब क्या करना है, ये अंडे हैं, बॉयल अंडे हैं जिन्हें मैंने छील लिया है। अब मैं आपको बॉयल करके भी दिखाऊंगा, छील करके, तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं है ये। अरे यार तुम लोग क्यों बीच बीच में तंग करते हो यार, तो इसका टाइम वेस्ट हो जाता है। तो मैंने बॉयल करके छील लिया है, वीडियो लंबी ना हो ज़्यादा। तो कट्स लगाने ज़रूरी हैं, इसमें मैंने चार कट्स लगाए हैं एक अंडे में। अब आपको इसे आ, मतलब सेलो फ्राई करना है जब तक कि इसके ऊपर एक अच्छी सी कोटिंग ना हो जाए। कोटिंग आनी ज़रूरी है, तभी मसाले इसके ऊपर प्रॉपर से चिपक जाएंगे। देखिए कोटिंग हो चुकी है ना, ये मेरे ख्याल से एक आधा अंडा फूट गया है, इसीलिए फ़ैन जैसा हो गया है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, निकाल लीजिएगा सारे अंडे, ठीक है। दस अंडे थे ये, हाँ ये बताना ज़रूरी था। आप गिन के बताइएगा कितने थे, तो ज़रा मैं भी देखूँ। अब ये कुछ खड़े मसाले हैं, दालचीनी का टुकड़ा, तीन बड़ी इलायची, छः से सात छोटी इलायची, बारह से पंद्रह लौंग और ये एक जावित्री का टुकड़ा। अब जो बचा हुआ तेल था उसी तेल में हम ये सारे खड़े मसाले डाल देंगे। तीन बड़े साइज के प्याज, ये भी आपको चॉप करके डाल देने हैं। अब प्याज डालने के बाद आपको इसे भूनना है। प्याज को दो से तीन मिनट भूनना है, कोई ब्राउन वगैरह नहीं करना है, दो से तीन मिनट इनफ होगा। फिर हम इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। दो टमाटर, ये भी आपको चॉप करके इसमें डाल देना है। अब साथ ही साथ हम इसमें मसाले भी ऐड कर देंगे। तो हरी मिर्च डाल देंगे चार से पाँच, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और biryani मसाला ये हम one and half table spoon के जितना डाल देंगे, मतलब डेढ़ बड़े चम्मच biryani मसाला। हल्दी पाउडर चौथाई चम्मच और डेढ़ बड़े चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर भी डालेंगे। मसाला थोड़ा तीखा स्पाइसी हम बनाने वाले हैं इसे तो। और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा पानी डाल देंगे ताकि मसाले जो है वो जले ना, हीट इक्वली बैलेंस रहे, ठीक है। अब मसालों को आपको भूनना है अच्छी तरह। और हाँ, एक चीज़ रह गई है, आ, नमक रह गया है, तो नमक डाल देंगे ना तो जो गलने की जो प्रक्रिया है वो फास्ट हो जाएगी। तो हम स्वाद अनुसार नमक भी इसमें ऐड कर देंगे। अब फिर से आपको भूनना है। इसे भूनने में लगभग मुझे पाँच से छः मिनट लगे हैं, क्योंकि मैंने मसालों को बहुत अच्छी तरह भूना है। तेल पूरी तरह से ऊपर आ चुका था मसालों के, ठीक है। मैं आपको दिखा दूंगा, इतना ही आपको भूनना है। इस रेसिपी में मसालों को भूनना थोड़ा ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, मतलब अच्छी तरह से भूनना। तो ये मैंने देखिए इसे भून लिया है, ये देखिए। अब इसमें दो चम्मच चॉप हरा धनिया और एक चम्मच मैंने पुदीना के पत्ते चॉप करके इकट्ठे मैंने दोनों चीज़ें इसमें डाल दी हैं। कसूरी मेथी भी आपको आधा चम्मच ऐसे हाथों से क्रश करके डाल देना है। आ, मैं आपको स्लो मोशन में दिखा रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा मज़ा आए, <laughs> ठीक है। आ, अब हम इसमें डालेंगे ये पानी, जिसकी क्वांटिटी है बारह सौ एम एल।
400 ग्राम मैंने चावल लिए हैं, जिसे आधे घंटे भिगो लिया था मैंने, बासमती चावल है वॉश करके। तो 400 ग्राम चावल है तो 1200 सौ एम एल पानी, मतलब तीन गुना पानी मैंने इसमें ऐड किया है। बच्चों की आवाज़ है ना, इग्नोर करिएगा। अब क्या करेंगे, वीडियो भी बनाना है, इन लोगों को भी देखना है। तो इन सारी चीज़ों को इकट्ठा मिला लेंगे। फिर इसमें हम जो अंडे डाले थे, मैंने आपको बताया था ना कितने अंडे गिनने हैं, तो ज़रा आप पहले बैक करके देख लीजिएगा कि कितने अंडे थे। I think दस थे, ठीक है। अब आपको ढक देना है, आपको ढक के आपको पकाना है इसे लगभग लगभग क्या चावल के पकने तक पकाना है, और इसमें का जो पानी है पूरी तरह से सूख जा सूख जाना चाहिए। अब आपको लगे ढक्कन हटाने के बाद कि चावल पक गया है, फिर भी इसमें थोड़ा सा पानी है, जैसा कि आप देख रहे हैं, देख रहे हैं ना। तो अब आपको क्या करना है, ढक्कन बंद नहीं करना है, ढक्कन खोल देना है। चावल पक चुका है देखिए, लेकिन थोड़ा सा इसमें नमी है, तो अब ढक्कन खोल के हम तीन से चार मिनट पकाएंगे। और अब आप देख सकते हैं कि इसमें का जो पानी है वो पूरी तरह से सूख चुका है। अब चुप हो जाओ यार। तो पानी पूरी तरह से सूख चुका है। अब आपको सर्व नहीं करना है, तुरंत गैस बंद कर देना है। प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा। और अब मारो सालो मुझे, मुझे मारो। और गैस बंद करके ना पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद सर्व कीजिएगा। हमारा जो पुलाव है, अंडा पुलाव बन के तैयार है। प्लीज़ थोड़ा माफ़ कर दीजिएगा और इसकी वजह से थोड़ा लाइक सब्सक्राइब में कमी मत कीजिएगा, और मुझे बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। मैं आपको ठूंस के दिखाता हूँ, ठीक है।
नहीं नहीं छोड़ो।